Hello friends, welcome to my channel. वैसे ये बॉक्स देख के आपको पता चल ही गया होगा कि कोई चीज़ का हम Unboxing करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम Unboxing करने वाले हैं एप्पल वॉच का। तो यहाँ पे मैंने बॉक्स को ओपन कर लिया है और आप देख सकते हो ओपन करते ही हमें एक बेल्ट मिल रहा है और यहाँ पे एक दूसरा बॉक्स भी है इनसाइड में, तो उसको भी हम अच्छे से ओपन कर लेते हैं। कहाँ से ये ओपन करना है वो हम देख लेते हैं पहले। तो बैक साइड में यहाँ पे दो एरो दिए हुए हैं ग्रीन कलर के, तो वो टैप को हमें हटा लेना है और इजीली ये ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये वीडियो हम बहुत दिनों पहले शूट कर चुके थे, लेकिन उसको एडिट करने का मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिल रहा है। आफ्टर टू मंथ मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो इनसाइड आप देख सकते हो एक केबल हमें मिला हुआ है और ये केबल चार्जर केबल है, इससे आप वॉच का चार्ज कर सकते हो। और ये जो है बीच वाला पार्ट उसको हम ओपन करके देख लेते हैं। इसको भी अच्छे से कवर किया हुआ है ताकि उस पर कोई भी डस्ट भी ना लगे, एकदम वो सिक्योर रहे। तो बहुत अच्छी ये पैकिंग में आता है। तो इसको हल्का सा हम स्लाइड कर लेते हैं और इसको ओपन कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये अच्छे से ओपन हो चुका है और देख सकते हो एकदम ब्यूटीफुल लुक है इसका, एकदम फ्लैट वाला लुक है और एकदम मतलब लाइट वेट है, बहुत हैवी भी नहीं है। यहाँ पे एक टैप दी हुई है जिसको भी हम ओपन कर लेते हैं और देखते हैं इनसाइड क्या दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो इनसाइड भी वॉच का आ, इसी तरह से दूसरा बेल्ट दिया हुआ है। जो भी बेल्ट आपके हाथ में एडजस्ट होता है, मतलब कंफर्टेबल लगता है आपको, वो बेल्ट आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। आप जब चाहे उसको चेंज भी कर सकते हो, ख़राब होने पे दूसरा बेल्ट भी लगा सकते हो। छोटी बड़ी साइज़ में यहाँ पे बेल्ट दिए हुए हैं, तो अपने हाथों के हिसाब से आप अपने बेल्ट को एडजस्ट कर सकते हो। और अभी हम इसमें जो बीच वाला पार्ट है उसको अच्छे से फिक्स कर देते हैं। और इसमें एक कार्ड भी दिया हुआ है जिसमें वॉच के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है। और इसको भी मैं ओपन करके आपको दिखा देती हूँ चार्जिंग केबल को। तो जैसे कि आप देख सकते हो बैक साइड इसका चार्जर का पिन है और फ्रंट साइड इसका जो मैग्नेट वाला पार्ट है वो है। ये मैग्नेट वाला पार्ट आप इसके साथ जॉइंट कर सकते हो और इजीली चार्जिंग कर सकते हो।
आजकल फ्रेंड्स ये एप्पल वॉच बहुत ही ट्रेंडिंग में है। अगर आपके बजट में है तो आप इसको ज़रूर से परचेज़ कीजिएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही सारे फीचर है जो आपको यूज़फुल हो सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि वॉच के हिसाब से ही आप इसको यूज़ करें। आप चाहे तो अगर बाइक पे बैठे हो तो इससे कॉलिंग पे बात भी कर सकते हो, मोबाइल पकड़ने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है। इससे डायरेक्ट वॉच से ही आप मोबाइल को रिसीव कर सकते हो। और दूसरे भी कई सारे फीचर्स है जो आप इंटरनेट पे सर्च कर सकते हो। अगर आपने एप्पल वॉच लेने का प्लान किया है या फिर प्लान कर रहे हो तो इंटरनेट पे आप एक बार इसके बारे में ज़रूर से सर्च कीजिएगा, आपको वहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, सारे फीचर्स के बारे में आप इसमें से जान सकोगे। और जैसे जैसे यहाँ पे स्टेप्स बता रहे हैं वैसे हम इसको फॉलो करते जा रहे हैं और उसको ऑपरेट करते जा रहे हैं। सारा सेटिंग्स हम इसी तरह से करेंगे। तो वॉच लेने के बाद इसी तरह से आपको स्टेप बाय स्टेप जैसे इन्फॉर्मेशन देते जाते हैं और वैसे ही आपको इसको फॉलो करने करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने सारे स्टेप्स आपको नहीं दिखाए हुए हैं, कुछ ही स्टेप्स मैंने यहाँ पे आपके साथ शेयर किए हुए हैं कि कैसे इसको ऑपरेट किया जाता है। आप देख ही सकते हो किसी तरह से हम इसको ऑपरेट करते हैं। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फटाफट से आपको बता दिया है सारे स्टेप्स, मतलब आप देख ही सकते हो कैसे हम इसको ऑपरेट करते जा रहे हैं, क्योंकि सारे स्टेप्स मैं यहाँ पे आपके साथ बताऊंगी, मतलब सारे स्टेप्स का मैं वीडियो लूँगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। साथ में यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोसेसिंग का टाइम बहुत ही लेता है, तो इसी वजह से वीडियो बहुत ही लॉन्ग हो जाएगा। तो यहाँ पे जो स्टेप्स आपको दिख रहे हैं वो ही आप थोड़ा ज़्यादा समझ लीजिएगा। बाकी सा बाकी तो जब आप वॉच परचेस करोगे तभी आपको तुरंत पता चल ही जाएगा, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ होता है कि कौन से स्टेप के बाद कौन सा स्टेप आपको फॉलो करना है, तो वो इजी भी है। तो कोई ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है कि हम इसको ऑपरेट ना कर पाए। एक दो बार ट्राई करेंगे ज़रूर से ये ऑपरेट हो जाएगा। और फ्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हो इसमें टेक्स्ट की साइज़ भी आप चेंज कर सकते हो, कलर वगैरह, कई सारे जो सेटिंग्स है जो आप अपने मनपसंद के हिसाब से रख सकते हो। और यहाँ पे आप पासवर्ड भी सेट कर सकते हो, तो ये बहुत ही सिक्योर होने वाली वॉच है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी यूज़फुल रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। और आगे आगे जैसे कि आप देख सकते हो सेटिंग्स होते ही जा रहे हैं, यहाँ पे सारी सेफ्टी होती जा रही है, मतलब सिक्योर भी हम इसको रख सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो कैसे व्यू में रखना है, ग्रिड व्यू है, लिस्ट व्यू में है। और ये दोनों में से आपने सिलेक्ट कर लिया, बाद में इसका सिंकिंग होने स्टार्ट हो गया है। आप देख सकते हो इसमें प्रोसेस हो रही है और प्रोसेस होने के बाद जो मेन वाली स्क्रीन है वो आ जाएंगी। तो जैसे कि आप देख सकते हो प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है, ये मेन स्क्रीन आ चुकी है। और यहाँ पे दूसरा सिंक करने के लिए बोल रहे हैं, वो भी सारा स्टेप्स हम यहाँ पे फॉलो करते जा रहे हैं। जैसे जैसे यहाँ पे सिंक करने का बोल रहे हैं वैसे वैसे आपको फॉलो करना है।
और फ्रेंड्स, इसके सारे फीचर्स भी आप इसको यूज़ करेंगे बाद में ही आपको पता चलेगा। मतलब जैसे जैसे चीज़ों को हम यूज़ करते हैं वैसे वैसे उसके बारे में कुछ ना कुछ हमें नया जानने को मिल जाता है। तो आप ज़रा भी ऐसा कंफ्यूज ना हो कि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, पर आपको ज़रूर से इसको परचेज़ करने के बाद और यूज़ करने के बाद सारी जानकारी मिल जाएगी। Thank you, thank you for watching.